हेलो दोस्तों, welcome back to Usha Vlogs. आज मैं आपको बहुत ही आसानी से और बहुत झटपट से बन जाने वाले दही तड़के की रेसिपी बताती हूँ। जितना आसानी से बन जाता है उतना ज़्यादा टेस्टी होता है। अगर बाई चांस आपके घर में कभी कोई सब्ज़ी नहीं हो और दही वगैरह ही हो और लहसुन प्याज वगैरह हो और या आपको समझ में नहीं आए कि क्या बनाना है तो आप इसे बना सकते हैं। आप इसे सब्ज़ी के साथ ही बना सकते हैं। इसके लिए सामग्री चाहिए दो कप या दो कटोरा बिल्कुल ताज़ा घर का जमा हुआ बिल्कुल गाढ़ा दही, एक छोटा सा प्याज बिल्कुल बारीक कटा हुआ और एक चम्मच लहसुन बिल्कुल बारीक कटा हुआ और आधा चम्मच अदरक बिल्कुल बारीक कटा हुआ। इसमें लहसुन ज़्यादा और अदरक कम चाहिए और साथ में दो तीन लाल सूखी मिर्चें। और मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है आँच में। और देखिए दोस्तों, घी डाल दिया है मैंने दो चम्मच। घी होने देंगे। घी होने तक ये जो दही है इसको मैं फेंट लेती हूँ। बहुत ज़्यादा फेंटने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि घी हमें गाढ़ा चाहिए, बहुत पतला भी नहीं चाहिए और पानी मिलाने की भी ज़रूरत नहीं है। और आप और भी ज़्यादा गाढ़ा दही ले सकते हैं। घी हो गया है तो इसमें मैंने देखिए जीरे का तड़का लगा दिया, आधा चम्मच जीरे का और आधे चम्मच से थोड़ा कम राई दाने का। और जो सूखी लाल मिर्ची है वो भी मैंने डाल दी है तड़के में। आ, दोस्तों इस समय आप हींग भी डाल सकते हैं। हींग का तड़का भी बहुत अच्छा लगता है इसमें। हींग इस समय घर में थी नहीं तो मैंने हींग का तड़का नहीं डाला है। अब इसमें जो बारीक कटा हुआ प्याज है वो भी डाल देंगे हम। प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा कलर चेंज हो जाए तो इसमें हम लहसुन का तड़का डाल देंगे। और लहसुन डालने के बाद भी लहसुन डालने के बाद ही प्याज हो जाएगा। आप साथ साथ ही भी डाल सकते हैं दोनों दो तीन चीज़ें, जैसे ये प्याज, बारीक कटा हुआ प्याज, लहसुन और अदरक। लहसुन और प्याज को अच्छे से चला लीजिएगा, लगातार चलाइएगा आप, नहीं तो तड़का जो है जल जाएगा। आ, उसके बाद थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए लहसुन और प्याज का तो हम इसमें अदरक का भी तड़का डाल देंगे, जो बिल्कुल बारीक कटा हुआ अदरक है। लहसुन थोड़ा देर में हो जाए तो उसमें देखिए मैंने बारीक कटा हुआ अदरक भी डाल दिया है। अदरक डालने के बाद भी हम चला देंगे। और अब इसमें कुछ पाउडर मसाले डालेंगे हम, तो इसमें बिल्कुल सीम आँच कर दीजिएगा आप। देखिए इसमें मैंने एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला मैंने। और उसके बाद मैंने जो काश्मीरी लाल मिर्ची होती है आधा चम्मच के करीब वो डाली, इसमें बहुत अच्छा कलर आएगा। और थोड़ा सा मैंने जो लाल मिर्ची होती है नॉर्मल वाली वो डाल रखी है। और साथ में मैंने गरम मसाला डाल दिया है आधे चम्मच से थोड़ा कम। और इसको भी अच्छे से आप मिक्स कर लीजिएगा, आधा मिनट एक मिनट के करीबन बिल्कुल सीम आँच में आप इसको भून लीजिएगा। भून लेने के बाद मसालों में अच्छा सा स्वाद आ जाएगा। और गैस के उसके बाद गैस मैंने बंद कर दी है। उसके बाद थोड़ा ठंडा होने दिया था मैंने तड़का, फिर मैंने देखिए दही मिला दिया है। आप गैस बंद करने के बाद तुरंत भी मिला सकते हैं, लेकिन अगर आप थोड़ा ठंडा होने देंगे तड़का तो दही फटने की चांस बिल्कुल नहीं होती है। कुछ लोग बिल्कुल सिम आँच में भी मिलाते हैं, लेकिन बशर्ते आप दही को अच्छे से चला लीजिएगा। देखिए मैं अभी भी चला रही हूँ क्योंकि कुछ गर्म है अभी कढ़ाई, और अगर लगातार चलाते जाएँगे तो तड़का फटने, ये दही फटने की चांस बहुत कम है। और ख़ास तौर पे ऐसे अगर ठंडा होने देंगे आप तड़के को तो दही बिल्कुल नहीं फटेगा। देखिए दोस्तों, ये दही मैं अब लास्ट में नमक मिला ले रही हूँ। आज जैसे मसाले मिलाए थे, पाउडर मसाले, उसे ही मिला सकते हैं। तैयार हो गया हमारा जो ये दही तड़का है। और देखिए अब इसमें मैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाली हूँ। आप तड़के को दही में भी मिला सकते हैं, फिर मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मैंने कढ़ाई में मिला दिया है। अब इसको एक बाउल में मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है। तैयार हो गया हमारा बहुत ही स्वादिष्ट और झटपट से बन जाने वाला दही तड़का। इसे आप रोटियों के साथ, परोठों के साथ, पुलाव या खिचड़ी के साथ खा सकते हैं। और ये बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों। लोग इसे बाजरे की रोटियों के साथ भी खाते हैं। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और ज़रूर कुछ सीखने को मिला होगा। और आप भी ज़रूर बनाइएगा ये दही तड़का और मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा। और मेरे वीडियो को अगर आपको पसंद आए मेरा वीडियो तो लाइक ज़रूर करें और मेरे वीडियो में कमेंट्स भी ज़रूर करें, शेयर भी ज़रूर करें। मेरे चैनल और पेज में नए हैं, आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर करिएगा। ओके दोस्तों, नमस्कार एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।